दोस्तो वीवो लौंच करने वाला 22 नमबर को वीवो युव टुएंटे फॉन को इंडिया में यह कफी आचे-काफी बढ़िया फोन होने वाला और यह फोन डाइरेट टकरदे गा मेरेड में नॉट आइड फोन को तो आज में वह इस वीडियों में बात करने वाला हूं Redmi Note 8 और Vivo U20 phone का बारे में ये दोनों phone का कुछ specification details comparison करने वाला हूँ ये दोनों phone में से कुछ फन बहतर है और किया आंतर ये दोनों phone का specification में अगर आप जानना चाहते हैं ये दोनों phone में से कुछ फन बहतर होगा और कुछ फन purchase करना चाहिए तो आप इस वीडियो में आज तक बना रही है तो चले दोस्तों दिख लेते हैं Redmi Note 8 और Vivo U20 phone का कुछ specification details किया आंतर है दोनों phone का specification में तो पहले याप डिस्प्ले से शुरू करते है Redmi Note 8 phone में डिस्प्ले साइड दिया गया 6.3 इंचीज का Full HD प्लास IPS LCD डिस्प्ले दिया गया और इसमें Waterdrop Nose दिया गया Waterdrop Nose के साथ में आता है Expert Issue का बात करें तो 19.59 Expert Issue दिया गया Screen to Body Issue का बात करें तो 90% Screen to Body Issue मिल जाता है और इसमें गरेले गलास का प्रोटेक्शन भी दिया गया और यहाप बात करें तो Vivo U20 phone इसमें डिस्प्ले साइड दिया जाएगा 6.53 इंचीज का Full HD प्लास IPS LCD डिस्प्ले दिया जाएगा और इसमें भी एक Waterdrop Nose दिया जाएगा Waterdrop Nose के साथ में आएगा Digital Cada भात करें तो 9.59 exp council दिया जाएगा इस क्रेंटर बाद करें तो 90.30 cm сч दिया जाएगा और इसमें क्रिले गलास का प्रोटेक्शन होगा नहीं इसके बारिमीपी कंफार्म नहीं है तो डिस्बले में ज्यादा कुछ आन्ता देखने मों नहीं मिलता है दौनु फ़ॉन में सेमी डिस्पले दिया गया है और यह दौनु फ़ॉना का देखोरा केमेरा मिल जाता है Redmi Note 8 phone में quad का rear camera दिया गया है जो primary sensor है 48MP का f1.8 aperture का साथ में दिया गया है और यह Samsung का sensor है Samsung GM1 sensor दिया गया है और जो secondary camera 8MP का f2.2 aperture का साथ में अल्टर वाइड sensor दिया गया है और जो touch camera 2MP का f2.4 aperture का साथ में micro lens के लिए दिया गया है और जो 4th camera 2MP का f2.4 aperture का साथ में depth sensor के लिए दिया गया है और इसमें 4K video recording support मिल जाता है LED flash दिया गया और यहापे बात करें तो Vivo U20 phone इसमें 3 full rear camera दिया जाएगा जो primary sensor होगा 16MP का f1.8 aperture का साथ में दिया जाएगा 8MP का f2.2 aperture का साथ में ultra wide sensor दिया जाएगा और जो touch camera होगा 2MP का f2.4 aperture का साथ में depth sensor के लिए दिया जाएगा और इसमें भी 4K video recording support मिल जाएगा LED flash भी दिया जाएगा और यह दोनों phone का selfie camera का बात करें तो Redmi Note 8 phone में 13MP का f2.0 aperture का साथ में selfie camera दिया जाएगा और यह दोनों phone का selfie camera में कोई LED flash देखने को नहीं मिलेगा तो यह पे rear camera में बाजी मल लेता है Redmi Note 8 phone इसमें काफी बढ़िया camera देखने को मिल जाएगा और selfie camera में बाजी मल लेता है Vivo U20 phone इसमें तुलासा बढ़िया देखने को मिल जाएगा selfie camera और यह दोनों phone का performance procedure का बात करें तो दोनों phone में काफी आइचा procedure मिल जाता है Redmi Note 8 phone में प्रोसिया दिया गया है Qualcomm Snapdragon 665 ओक्टोकर प्रोसिया दिया गया है और इसका clock speed है 2.0 GHz clock इसमें प्रोसिया दिया जाएगा Qualcomm Snapdragon 675 ओक्टोकर प्रोसिया दिया जाएगा और इसका clock speed होगा 2.0 GHz clock speed वर चलेगा और GPU का बात करें तो Adron 612 GPU दिया जाएगा और यह दोनों प्रोसियार का process technology का बात करें तो दोनों प्रोसियार 11 nm पर आधारी ते 11 nm पर चलता है दोनों phone का OS user interface का बात करें तो दोनों phone में Android 9.0 Pie out of the box देखने को मिल जाएगा और Redmi Note 8 phone में MIUI 10 दिया गिया और यह पर बात करें तो Vivo U20 phone इसमें phone touch 9.0 देखने को मिल जाएगा 9.1 देखने को मिल जाएगा और दोस्तों यह दोनों phone का वरेंड का बात करें तो Redmi Note 8 phone 2 वरेंड पर आता है 4G RAM 64GB internal storage का साथ में आता है और यह पर बात करें तो Vivo U20 phone इसका इसमें कितना वरेंड दिया जाएगा यह कंफार्म नहीं है तो 2-3 वरेंड इसमें भी आएगा इसका जो फास्ट वरेंड होगा 4G RAM 64GB internal storage का साथ में आएगा और एक आएगा 6G RAM 64GB internal storage का साथ में और एक आएगा 6G RAM 128GB internal storage का साथ में दिया जाएगा तो इसमें 2 वरेंड यह फिर 3 वरेंड भी आ सकता है इसमें भी 512GB तक memory card expandable कर सकते हैं memory card expandable करने का option इसमें भी दिया गया है और यह दोन फोन का battery का बात करें तो Redmi Note 8 phone में 4000ms का battery दिया गया है और fast charging का बात करें तो 18W का quick charge 3.0 out of the box देखने को मिल जाएगा और यह पर बात करें तो vivo U20 phone इसमें 5000ms का battery दिया जाएगा और fast charging का बात करें तो इसमें भी 18W का charger bugs में देखने को मिल जाएगा तो यह पर battery पर बाजी माल लेता है vivo U20 phone इसमें 5000ms का battery दिया जाएगा दोन फोन का USB connector का बात करें तो Redmi Note 8 phone में USB Type-C 2.0 दिया गया USB Type-C 2.0 देखने को मिल जाता है और यह पर बात करें तो vivo U20 phone तो इसमें micro USB 2.0 देखने को मिल जाएगा तो USB connector में यह पर बाजी मल लेता है Redmi Note 8 phone इसमें USB Type-C देखने को मिल जाता है और यह दोन फोन का Bluetooth version का बात करें तो दोन फोन में 5.0 Bluetooth version मिल जाता है और दोन फोन में 3.5 mm audio jack भी मिल जाता है यह पर लगा सकते है दोन फोन में दोन फोन का SIM support का बात करें तो दोन फोन में 12 4G voltage मिल जाता है दो 4G SIM यह की साथ में यूज़ कर सकते है और दोनो फोन का security feature का बात करें तो दोनो फोन में तो face unlock मेली जाता है और दोनो फोन में fingerprint sensor भी दिया गिया है दोनो फोन का back side में fingerprint sensor दिया गिया है rear में fingerprint sensor देखने को मिल जाता है दोनों फॉन का NFC का बात करें तो ये दोनों फॉन में NFC देखने को नहीं मिलता है दोनों फॉन में NFC सपोर्ट नहीं दिया है दोनों फॉन का डिजाइन बिल क्वालिटी का बात करें तो दोनों फॉन में काफी एच्छा काफी बढ़िया डिजाइन मिल जाता है सैट में गरीला ग्लस का प्रोटेक्शन दीजाएं और यहां पर बात करें तो वीवा युट्टी फॉन तो इसमें ग्लास को नहीं मिलेगा इसमें प्लास्टिक का बोडिई दिया गहाएं लेकिन ग्लास कि देखना को मिल जाएंगा फिनिशिंग काफी अच्या दिया जाएग लेकिन गुरिले गलास का प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलेगा तो यह पर डिजाइन बिल्कृलाइटी में बाजी माने को बदेखने को मिल जाता है दोनों फोन का आइब्पार बात करें तो रेड्मिन ओरट फोन यह पहले ही लॉंच हो गया है तो यहाँ बालेपिल है ए 22 नेवंबर को यह फोन इंडिया में लॉंच होने वाला है तो 22 नेवंबर के बाद ही यह फोन एवालेबल होगा और यह दोनों फोन का प्राइस का बात करें तो एड्मी नोटेट फोन का जो बेस वरेंट है 4GP RAM 64GP Internal Storage इसका प्राइज है 9999 रुपीज और इसका जो हाईयर वरेंट है 6GP RAM 120GB Internal Storage का साथ में आता है इसका प्राइज है 12999 रुपीज और यह पर बात करें तो वीवो यू 20 फोन तो यह फोन अभी तो लॉंच नहीं हो तो इसका कनफर्म प्राइज पता नहीं है तो मैं एक इसका प्राइज होगा 9990 पर आएगा और इसका जो मीड वरेंट होगा सिझिपी म् 717 इंटाने रुपीज पर आएगा चैंद में प्राइज में और लкого होटाइज कल्सकर स्पाने प्राइज में आजा या फिर इससे जयादा भी प्राइज हो सकते हैं अगर आपलुक सगें नेवंबर के बाद ये वीडियो देख रहे तो डिस्क्रेशन चेक कर सकते हुआ पर मैं कंफार्म प्राइज अपडेट कर दूंगा तो बस तो यह था कुछ स्पेसिविकिशन डिटेल्स रेड्मी नॉट एट और वीवो यूट फोन का आपको दोस्तों यह दोनों फोन में से कुंसा फन बहतर लगा है और कुंसा फोन पार्चेस करना चाहोगे आप लूग निचे कमन करके जरूर बताना और यह दोनों फोन का कंफीज का बात करें तो यह दोनों फोन में से कुंसा फन बहतर है तो दोस्तों अभी कंफार्म यह नहीं बता सकते हैं यह दोनों फोन में से कुंसा फन बहतर है क्योंकि वीवो यूट फोन अभी तक लॉंच नहीं हुआ है यह देखना पड़ता है उस प्राइस का हिसाब से यह फोन टिक टाक है य प्राइज में आएगा या नहीं यह भी पता नहीं अगर सेम प्राइज पर आ जाएगा तो यहां पर किल कर देगा रेड्मी नौट एड़ फोन को क्योंकि 10,000 रुपे में आप लोगों सनाब ड्रागन 675 प्रोस देखने को मिल जा रहा है और रेड्मी नौट एड़ फोन में 665 प्रोस दिया गया तो परफर्मस में तुला सा बैतार होगा वीव यूट फोन और यहां पर बात करें तो रेड्मी नौट एड़ फोन तो इसमें भी दू-तीन चीज बढ़िया देखने को मिल जाता है जैसे कि इसमें रियर कैमेरा काफी बढ़िया देखने को मिलेगा आ और इसमें IR Black Star भी मिल जाता है इसे काफी कुछ आप लोगों इसमें देखने को मिल जायेगा और यहां पर बात करें तो वीव यूट फोन तो इसमें आप लोगों दो चीज बढ़िया देखने को मिलेगा एक तो इसमें परफर्मस तुला सा बेतर मिलेगा और दूसरा इसम कैमेरा भी बिल जाएगा एक लास डिजाइन द्याइन राइब यहां कुस नहीं बाता सकते हैं इस प्रैस का हिसाब से 10,000 में काफी है जा काफी बढ़िया एक फॉन मिल जा रहा है वान अफ दा बेस्ट स्मार्ट फॉन बल सकते हैं इस प्राइज रेंड में अब भी के लिए तो यह पे वीवो यूट्य फॉन अभी देक लॉंच नहीं हुआ यू फॉन किस प्राइज पर लॉंच हो रहा लाइक नहीं उस पर भी क्लिक करता है तकि जब भी में बीटे डालूंगा आप लोग मिलते रहेगा अगर आप लोग के वीडियो फेस्बुक पेज बर देख रहे तो फेस्बुक पेज को लाइक का और फॉलो कर दिजए ताकि वहापे भी आप लोग इसे ही वीडियो मिलत है तो चले जोस्तों वीडियो की यह पर खतम करता हूं मिलता हूं अच बीटे में तब तक के लिए बाई